हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों। देखिए, अगर आप हमसे नहीं जुड़े हैं अभी तक तो आप नीचे रेड कलर की सब्सक्राइब की बटन को दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें। जिस देखिए, सब्सक्राइब करने के बाद में आपको बेल आइकन मिलेगा, उसको दबाने से आप हमसे जुड़ जाएंगे और टाइमली आपको नोटिफिकेशन वीडियोस के मिलते रहेंगे। ठीक है, लेटेस्ट में मैं वीडियो के एग्ज़ाम के लिए मैंने क्वेश्चंस अपलोड करना स्टार्ट कर दिया है, जो कि बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चंस हैं। ठीक है, और मैं आपको प्रैक्टिस सेट भी टाइमली करवाता रहूँगा। ठीक है, तो वीडियो के एग्ज़ाम की डेट भी बहुत ही नज़दीक आ गई है। तो ये आप जो क्वेश्चंस देख रहे हैं ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि प्रीवियस ईयर में यानी 2016 के एग्ज़ाम में पूछे गए हैं। ठीक है, वीडियो के एग्ज़ाम की बात करेंगे यानी ग्राम विकास अधिकारी की। ठीक है, चलिए देखिए क्वेश्चन यहाँ पर आप देख रहे होंगे, इसमें पूछा गया है हिंदी आकृति की दृष्टि से निम्नलिखित में से किस प्रकार की भाषा है। ठीक है, तो ये आप जो हिंदी है, हिंदी जो है आकृति की दृष्टि से निम्नलिखित में से किस प्रकार की भाषा है, तो ये आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं। इन चार ऑप्शंस में से आपको चूज़ करना होगा। देखिए पेपर बहुत ही अच्छा आने वाला है, तो इसलिए प्रैक्टिस भी बहुत तगड़ी करिए। ठीक है, क्योंकि कंपटीशन बहुत ही हाई लेवल पे है। चलिए, इसमें जो है सही आपका ऑप्शन है वो कौन सा होगा, ये आपको चूज़ करना है। अगर आप नहीं चूज़ कर पा रहे, देखिए मैं आंसर तो बताऊंगा लेकिन आपको मौका दूंगा, आप दो से तीन सेकंड आप सोचने के बाद में अपने आप को गैस कर सकते हैं कि आपको इसका आंसर पता है। ठीक है, चलिए इसमें चलते हैं, जिसमें इसमें दिया गया है पहला जो ए ऑप्शन है, इसमें दिया गया है प्रलिष्ट योगात्मक, अयोगात्मक है, और श्लिष्ट योगात्मक है और अलिष्ट योगात्मक है। ठीक है, तो सही ऑप्शन कौन सा होगा? देखिए सही ऑप्शन जो है ये सही ऑप्शन नहीं, ऑप्शन नंबर सी सही है, श्लिष्ट योगात्मक। ठीक है, जो हिंदी आकृति की दृष्टि से निम्नलिखित में से जो इसका प्रकार है वो प्रकार कौन सा है, श्लिष्ट योगात्मक का है हिंदी आकृति की दृष्टि से। हिंदी जो है आकृति की दृष्टि से श्लिष्ट योगात्मक प्रकार की भाषा है। आठवें नंबर क्वेश्चन में आएंगे, देखिए अल्प प्राण ध्वनियों का समूह कौन सा। देखिए अल्प प्राण ध्वनियां जिनका अच्छा बोलते समय आपको खुद ध्यान देना है कि देखिए का खा गा बोलेंगे तो नॉर्मली हम लोग बोल सकते हैं, चा छा जा, ये जो है चा है, जा है, या है, तो इसको बोलने में हम लोगों थोड़ा सा फोर्स अगर देखें तो बोलने बोलते समय थोड़ा सा फोर्स यानी पावर की भी ज़रूरत होती है। ये ऐसे वर्ण है, तो अल्प प्राण ध्वनियाँ जो है वो चा जा इया ये है, और ये नॉर्मली हम लोग बोल सकते हैं, तो हमारा जो बी ऑप्शन है बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट चलेंगे नाइन नंबर क्वेश्चन की ओर। इसमें बोला गया है कि बहुव्रीहि समास का उदाहरण कौन सा है, तो बहुव्रीहि समास का जो उदाहरण है वो आपका ऑप्शन नंबर सी होगा। ठीक है, चतुर्भुज। नेक्स्ट चलेंगे, दसवां नंबर क्वेश्चन है सुमित्रा नंदन पंत की। देखिए इसमें एक कृति पूछ ली गई है, जो ज्ञानपीठ पुरस्कार इनको मिला था वो किस कृति के लिए मिला था। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। देखिए इसमें ऑप्शन नंबर डी सही है, चिदम्बरम सॉरी चिदम्बरा के लिए मिला हुआ था। चिदम्बरा के लिए इनको सुमित्रा नंदन पंत जी को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, ठीक है। तो ऐसे ही अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए, प्रीवियस ईयर में कैसे क्वेश्चन पूछे गए थे, सारे सैंपल पेपर सब कुछ मिलेगा, लेकिन उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन को दबाना पड़ेगा, जिससे कि आपको टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। और दोस्तों थोड़ा सा कॉपरेट करिए, अपने दोस्तों को भी वीडियो को शेयर कर दिया करिए, ठीक है, जिससे कि उनको भी बेनिफिट्स मिल सके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर। देखिए इलेवन में एक आपको इलेवन में एक आपको आ, वो दिया गया है, एक आ, श्लोक दे दिया गया है जिसमें दिया गया है सखियन, ये सखी है सहित हरीश हरसी अरित रानी सुखत दानहु परजान परजानु पानी, ठीक है। तो इसमें पूछा गया है कि पंक्ति में, इन पंक्तियों में अलंकार है, कौन सा अलंकार है ये आपको बताना है, ठीक है। तो अगर आप सोच पा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, ट्राई करिए। देखिए इसमें सही ऑप्शन जो है वो उत्प्रेक्षा अलंकार है, उत्प्रेक्षा अलंकार है, ठीक है। चलिए चलते हैं ट्वेल्व नंबर में। यहाँ पे जहाँ उपमेय का निषेध करके उपमान का उपरोक्त किया जाता जाए वहाँ होगा, क्या होगा ये बताना है, वह क्या होता है भैया। जहाँ देखिए इसके लिए आपको डेफिनेशन आनी चाहिए, डेफिनेशन के अकॉर्डिंग ही ये पूछा गया है। डेफिनेशन अगर आपको आती है तो आप जरूर कर पाएंगे, ठीक है। जहाँ उपमेय का निषेध करके उपमान का उपरोक्त किया जाता है, ठीक है, वहाँ होता है, क्या होता है, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार, अप अपना हुआ अलंकार होता है या उपमा अलंकार होता है, क्या होता है दोस्तों बताइए फटाफट जल्दी से। तो देखिए दोस्तों इसका जो ऑप्शन नंबर ए है यानी रूपक अलंकार बिल्कुल सही होगा, ठीक है। चलते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित शब्दों में से एक अर्थ बताना है जो कि तेल भी है, ठीक है। निम्नलिखित शब्दों में से एक का अर्थ तेल भी है, तो ये चार ऑप्शंस दिए गए हैं जिसमें से अर्थ जो है वो एक तेल जो है अर्थ वो किसका होता है, ये ऑप्शन आपको बताना है। देखिए इसमें जो है स्नेह, इसका अर्थ क्या होता है, तेल भी होता है, ठीक है। नेक्स्ट चलेंगे चौदह नंबर क्वेश्चन की ओर आते हैं। देखिए इसमें निम्नलिखित बोलियों में से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश में सामान्यतः नहीं बोली जाती है। तो दोस्तों इसमें अवधी है, ब्रज है, मैथिली है, खड़ी बोली है। देखिए अब ब्रज भाषा बोली जाती, खड़ी बो खड़ी बोली भी बोली जाती है, अवधी भाषा भी बोली जाती है, ठीक है, अवधी बोली भी बोली जाती है। तो बोली की बात कर रहे हैं तो मैथिली जो बोली है वो नहीं बोली जाती है, यानी ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा। चौदह नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं। देखिए इसमें क्या करना है आपको, प्रश्न में तीन वाक्य दिए गए हैं जिसमें से एक त्रुटि वाला वाक्य होगा वो आपको चुनना है, ठीक है। अगर ए बी सी में से कोई त्रुटि वाला नहीं मिलता है, त्रुटिहीन आपको अगर कोई नहीं मिलता है तो डी वाला ऑप्शन आपको चूज करना होगा। चलिए चलते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन में, इसमें दिया गया है, पढ़ते हैं क्या दिया गया। जब मोहन सभा स्थल पर पहुंचा तब सभा विसर्जन हो चुका था या सभा विसर्जन हो चुकी थी, तो इसमें कोई भी त्रुटि नहीं है, ठीक है। आ, नहीं, विसर्जन हो चुका था, ठीक है, तो हो चुका था होना चाहिए, तो हो चुकी थी है, तो यानी अगर ये अगर पढ़ने में आप एक्सपर्ट हैं तो आपको खुद समझ आ जाएगा कि हाँ हमने जो पढ़ा है वो मेरा प्रोनाउंसिएशन कुछ और निकल रहा है, हम कुछ और पढ़ रहे हैं और ये कुछ और बोल रहा है, यानी ऑप्शन नंबर आपका सी क्या है, इसमें त्रुटिहीन है, सॉरी त्रुटि है, त्रुटिहीन नहीं है, ये त्रुटि है, ठीक है। सोलह नंबर में आते हैं, सोलह नंबर में दिया गया है मिठास शब्द में से किस प्रत्यय का प्रयोग किया है। तो मिठास शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग किया गया है, तो आप लोग अगर मिठास बोलेंगे तो आपको खुद समझ में आ जाएगा किस प्रत्यय का प्रयोग किया गया है, तो ऑप्शन नंबर सी मिठास, ठीक है। सत्रह नंबर में आते हैं उच्चारण संधि विच्छेद होगा, तो उच्चारण का संधि विच्छेद क्या होगा, देखिए उच्चारण का संधि विच्छेद होगा उच्चारण, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं अट्ठारह नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, अंतः शब्द का समानार्थी पहचानिए। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें, अन्यथा दिया गया है, अतएव दिया गया है, परिमाण परिणाम परिणामत दिया गया है, अशुद्ध दिया गया है। तो आपको इसमें सही ऑप्शन चुनना है, तो इसमें सही ऑप्शन आपका जो होगा वो होगा परिणामत होगा, ठीक है ना। उन्नीस नंबर में आते हैं, अमी का तत्सम रूप क्या है। अमी का देखिए क्या होता है, अमी का अगर आपने पढ़ा होगा तो इसमें अमृत का ये तत्सम रूप हो जाएगा, ठीक है ना। मतलब तत्सम रूप है, मतलब इनका जो मतलब है वो एक ही होना चाहिए, मीन्स एक ही होना चाहिए, ठीक है। तद्भव में आते हैं, यहाँ पर तद्भव पूछा गया है, तद्भव कौन सा है, सकट दिया है, घात है, कांच है, गोपाल है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर क्या हो जाएगा, तद्भव शब्द है, ठीक है। इक्कीस नंबर में आते हैं, इक्कीस नंबर में बोला गया है जो बघेली बोली का संबंध है वो किस उपभाषा से होता है। तो यहाँ पर राजस्थानी है, पूर्वी हिंदी है, तो बघेली जो आता है वो पूर्वी हिंदी में आता है, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी बघेली जो है वो पूर्वी हिंदी में आता है, नहीं ऑप्शन नंबर आपका बी सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, तो इसमें क्या करना है आपको, उचित शब्द चुन करके रिक्त स्थानों में पूर्ति करनी है। तो रिक्त स्थानों की पूर्ति आपको उचित शब्द चुन करके करनी होगी। तो नीचे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, ऊपर हम सेंटेंस को पढ़ेंगे और आपको यहाँ पर आप लोग भी पढ़िए, ठीक है, समझिए, सुनिए, और यहाँ पर चार ऑप्शन हैं, आपको जो सुटेबल लगे उस पर टिक करिए। देखिए दिया गया है धोखे भरे आधुनिक समाज में डैश की प्रवृत्ति दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। तो इसमें सही ऑप्शन आपका क्या होगा, प्रवचन, ठीक है।
तेईस नंबर में आते हैं विकास के आर्थिक सॉरी विकास के लिए आर्थिक डैश आवश्यक होती है, तो इसमें आत्मनिर्भरता आवश्यक होती है, ठीक है ना। विकास के लिए जब तक आत्मनिर्भर नहीं होंगे आप तब तक विकास नहीं हो पाएगा अच्छे से। तो तेईस नंबर का ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर बी बिल्कुल सही है। चलते हैं चौबीस नंबर क्वेश्चन में। चौबीस नंबर क्वेश्चन, इनमें से किस छंद छंद में प्रथम व अंतिम शब्द समान होता है? तो इसमें ऑप्शन नंबर आपका चौबीस नंबर में दिया गया है, छप्य दिया है, आ, ये दिया गया है, कुंडलिनी दिया गया है, इंद्रव्रजा दिया गया, उपजाति दिया गया। तो ऑप्शन नंबर जो कुंडलिनी है वो सही होगा बिल्कुल, ठीक है, बी नंबर ऑप्शन सही होगा। इसमें दिया गया पच्चीस नंबर में बुढ़ापा एक प्रकार का अभिशाप है, रेखांकित शब्द में जो संज्ञा के, देखिए ये काइंड ऑफ यानी इस संज्ञा के ये भेद दिए गए हैं, इनमें से कई कौन सा भेद है जो इसको क्या करता है, ये जो अब बुढ़ापा है वो उसमें उस भेद से रिलेटेड है, तो ये यहाँ पर जो में आ पड़ा, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं सत्ताईस, देखिए लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, और नेक्स्ट वीडियो आती रहेंगी, उसके लिए हमसे जुड़े रहें, ठीक है। और वीडियो अच्छी लगा करें जरूर लाइक किया करें। प्रतिदिनम शब्द का समास विग्रह कीजिए, तो यहाँ पर हो जाएगा बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, दिनः दिनः प्रति, ठीक है। चलिए वीडियो अच्छी लगी तो जरूर लाइक करिएगा, अगर पसंद आए तो मेरी मेहनत, बाकी आप लोग अपना जो भी कमेंट हो वो शेयर करते रहें और अपनी वीडियो को शेयर करते रहें, ठीक है। धन्यवाद।